हेलो बच्चो बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने चैनल कक्षागर्थ में बच्चो हम लोग पढ़ेंगे वास्तविक संख्या है इसका एक्सरसाइज 1.1 आज इस्टार्ट करेंगे इससे पहले वाले वीडियो में हमने आपको यूकलीड विभाजन प्रमेका आपको पढ़ाया है यूकलीड विभाजन प्रमेका क्या है मेरे खाल से आज बताने की हमें जरूरत नहीं है अगर आप थोड़ा पीछे वाले वीडियो पर चले जाएं अगर आपने अब तक यूकलिट विवाजन प्रमेका नहीं पड़ा है तो आपको केबल और केबल एक काम करना है या आई बटन दबाद है या पीछे वाली वीडियो पर चले जाएं और डिस्केप्शन में लिंक दिया गया उसको प्रेस करकी भी जा सकते हो और पीछे वाली वीडियो से आप यूकलिट विवाजन प्रमेका कम्प्रेट जरूर करना है ठीक है और आज यहाँ पर बिल्कुल स्टार्ट से 1.1 एक्सरसाइज को कम्प्रेट करेंगे यूकलिट विवाजन प्रमेका का प्रियोग करके हम दो संख्याओं का HCF कैसे ग्याद कर सकते हैं दो संख्याओं का या दो से आधिक मतलब तीन संख्याओं का भी हम HCF यूकलिट विवाजन प्रमेका से कर सकते हैं तो यहाँ पर हमें बस इसी का उप्योग करके इस एक्सरसाइज को कम्प्रेट करना ठीक है तो स्टार्ट करते हैं 1.1 एक्सरसाइज दोखो ध्यान दे हैं यूकलिट विवाजन प्रमेका का प्रियोग करके यहाँ पर हमें एक्सरसाइज 1.1 को कम्प्रेट करना यह आ गई आपकी एक्सरसाइज 1.1 और यह रहा आपका यह पहला वाला कुस्चिन दोखो पहले वाली कुस्चिन में क्या लिखा है यहाँ पर दोखो हमने जैसा की बताया कि यूकलिट विवाजन प्रमेका का प्रियोग करके दो संख्याओं का S.C.F ग्याद करना यह आपका यूकलिट विवाजन प्रमेका का बहुत ही बड़ा अनुप्रियोग है ठीक है तो इसका हम दोखो प्रियोग करेंगे और यह आपका यहाँ पर दोखो लिखा है पहले प्रिशन में निम लेखे से संख्याओं दोखो क्या लिखा हुआ है निम लेखे संख्याओं का S.C.F ग्याद करना क्या करना है S.C.F ग्याद करना और कैसे करना है आँगे लिखा है यूकलिड बिभाजन एल्गोरिज्म का एल्गोरिज्म का मतलब समझ रहे हो यूकलिड बिभाजन प्रियोग करना है उसके एल्गोरिज्म का मतलब होता है चरण वाई चरण प्रिक्रिया से किसी भी समस्या का निरान करना algorithm कहला तो यहां समस्या क्या है दो आपको संख्याएं दी गई है उन संख्याओं का चरण वाई चरण तरीके से हमें हल करना है यूकलिट विवाजन प्रमेका का प्रयोग करके और फिर हमें answer की उर बढ़ना है मतलब SCF जाद करना इतना काम करना है तो हम यह जो process है उसको algorithm करें खीक है तो algorithm से और कुछ मतलब नहीं है तो यहां पर हमें 135 दो को पहला प्रश्ण में दिया गया है 135 और 225 का SCF जाद करना है देखिए कैसे करोगे यह आपका दोखो हम यह आपका exercise हो गया 1.1 और इसमें आपका जो पहला प्रश्ण है और पहले का भी हम पहला कह सकते दोखो दो संख्याएं जो दी गई है वो कौन कौन सी है 135 दो सो पच्चिस है ना आपने सवाल समझ लिया समझो सारे आसान से हो जाएंगे कोई परिसानी बाली बात नहीं है इसमें आपको क्या करना है इसमें आपके पास एक संख्यादों को दिखाई दे रही है यह आपकी 225 संख्या है ये संख्या बड़ी है काई से 135 से तो इसमें जो बड़ी संख्या उसको आप भाज मानों बड़ी संख्या को भाज मानोंगे मतलब भाज का मतलब क्या होता है एसे डिनूट करते है भाज को और ये छोटी संख्या है यह भाजाक है इसको हम B से डिनूट करते हैं यही तो प्रॉसिस है अब क्या करते हैं दोखो यूगलिट विभाजन प्रिमे का इन दोनों पर लगाएं तो ऐसे करते हैं दोखो कैसे पहला step हम ऐसे बनाएंगी दोखो बनाने का पहला step कैसे बनाएंगी वो समझें आपको क्या करना है? 225 में भाग देना है. 225 में काई से भाग देना है? 135 से भाग देना ये देगे. ठीक है? अब भाग तो देखो निस्सित रूब से आपको दिखाई दे रहा होगा. और यहां लिख लेते हैं 135 और इसके बाद यहां गटा देते हैं यह 0 हो जाएगा, और यह आपका कितना हो जाएगा, 12 मैंसे 3 घटाएगा, 9 बजाएगा, ठीक है, अब यह दोको एक step आपका यहाँ पर हम बना के दिखा देते हैं, यहीं बना के दिखा देते हैं, आपको यह लिखा हुआ है, 225, यूकलिट विवाजन प्रमेका होता क्या है, आपको पता ही है, दोको यह होता है, A बराबर B Q प्लस R, यही तो होता है, A मानी क्या है, यह होता है, भाज, यह क्या है, भाज, और भाज बराबर यह होता है, दोको B क्या होता है, B को क्या कहते हैं, भाजक, यह आपका क्या है, यह है आपका भाजक, है ना, भाजक, और ग यूकलिट विवाजन प्रमेका आय समझो, कुछ नहीं है, एकदम आसान काम है, देखो, ये आपका ये जो, ये वाला, ये क्या कहलाएगा, ये क्यों क्या कहलाएगा, भाग फल, और ये आर जो है ना, ये, ये आपका स्विस्पल कहला, यही इतनी बात तो है, यूकलिट वाजन प्रमेका की फॉर्म में लिखना है तो A बरावर A कितना है 225, B, B है आपका 135 लिख दें, और BQ, Q बरावर कितना है, एक लिख दें, और प्लस R, R की वैल्यू हम यहाँ 90 लिख देते हैं, यह आपके पास देखो, A बरावर BQ प्लस R का एक स्टेप होगा है न, complete, हमने बता है, algorithm अपनाना है, channel by channel प्रिक्रिया करना है, तो यह आपका पहला channel complete होता है, इसके बाद आप क्या करना है, देखे, अब आपको क्या करना है, यह आपका 135 जो लिखा है न, यह इसको आप भाज मान लें, और यह आपका यह भाज़ा को जाएगा, मतलब क्योंकि 135 यह 90 से भाग कर दें, तो 90 से हम भाग करेंगे, 135 में तो आपके एक अई बार दोखो यह भी जाएगा, तो यहाँ पर 90 लिख दें और घटा दें, तो यह बचाएगा दोखो कितना 5, और यह आपका 13 में से 9 घटाएगा, तो 4 बचाएगा है न, तो यह चार, यहाँ पर दोखो एक दूसरा स्टेप यही बना के लिख देते हैं, यहाँ पर बिल्कुल वही काम करना है, 135 बराबर 90 गुड़ा एक प्लस में लिख दें, 45, बोलो भई, यहाँ पर दो स्टेप समझ में आ गई, दो स्टेप क्लियर हो गई, इसके बाद आपको फिर वही काम करना है, यह क्रि पर फिर से दुबारां से यूकलिट विवाजन प्रमेका लगाना है, 90 और 90 और कौन सा है, यह 45, यह चूंकि 90 संख्या बढ़ी है, 45 छोटी है, इस पर यूकलिट विवाजन प्रमेका दुबारां से लगा दे, यूकलिट विवाजन प्रमेका से, यह ना, प्रमेका से, तो यहां पर फिर से लगाओगे तो वही काम करना है यह आपका 90 तो हो गया दोखो भाज है ना और भाज़क आपका हो जाएगा यह 45 अब देना है भाग दोखो कितना 90 दूनी 45 दूनी 90 हो जाएगा और यहां पर यह जब घटा होगे तो सेसपल जीरो हो जाएगा एकदम बढ़िया हो गया ना हमने बताया यह प्रिकरिया आपको तब तक दोरा नहीं है जब तक सेसपल जीरो ना हो जाए तो अगर हम इसका दोखो यह तीसरा स्टेप बनाएं तो इस परकार लेख सकते हैं नबे बराबर पैंतालिस पैंतालिस गोडा में दो और प्लस में दोखो यह सीसपल जीरो आगया तो जो अन्तिम भाजाख है दोखो यह पैंतालिस है ना अन्तिम भाजाख है दोखो यह वाला यह जो पैंतालिस है वो आपका अंतिम भाजाक होगा, अंतिम इस्टैप में जो भाजाक होगा, ऐसी समझो, है ना जो चरड आपका अंतिम होगा, उस अंतिम चरड का जो भाजाक है, वही ऐसी, आप कहला है, इतनी सी बात है बस और कुछ अधिक आपको और लिखा है 38220 ये लिखा हुआ है 196 और ये है 38 कितना है 38220 फिर से एक बार देख लें बई गलती ना हो जाए 38220 बिल्कुल ठीक है इसमें दो को अब क्या करना है 38220 ये बड़ी संख्या है 190 चोटी संख्या है तो आपको क्या करना है इसको भाज मानना है बड़ी बाली संख्या को तो भाज बराबर तो आपका ये हो जाएगा 38220 और ये आपका भाजक हो जाएगा जो छोटी संख्या है भाजक बराबर कितना हो जाएगा आपको 190 लेखना है अब आपको भाग देना है फिर इसके बाद में वही सूत्र लगाना है भाज बरावर मतलब A बरावर B Q प्लस A यही तो है ना A बरावर मानि भाज बरावर भाज गुणे भाग फल प्लस सेस फल इतनी सी बात है बस यहाँ पर अब आपको दो क्या करना है वही भाग बाली प्रिक्रिया करनी है मानि आपको 196 से भाग करना है 196 से और यह है आपका 38 220 में भाग करना है ठीक है चलो वई करके देखाओ यह आपका दो 192 लिखा है यह 382 लिखा है एक ही बार जाएगा वही जादा जाएगा नहीं तो एक बार भाग दे देते हैं 196 लिख दें और यह घटा दें तो यह आपका 12 में से 6 घटाएगा तो 6 बचाएगा और यह आपका 7 मानि हो जाएगा 17 17 में से 9 घटाएगी तो 8 बच जाएगा ठीक है और यह दो में से 1 घटाएगा तो 1 बचाएगा तो 186 होगा ठीक है अब यह आपको क्या करना है आंगे 2 का यह दो को 2 का अंक यहां से लिख दें दो लिख दें अब 196 का भाग दें जो की 18 62 से अधिक ना हो तो अब आपको क्या करना है दोको नो उनिस दूनी 38 उनिस दिया 57 और उनिस चोको चैतर उनिस पंचे 95 चली आप दोको 190 का भाग करेंगे तो यह भाग जाएगा 9 बार कितनी बार जाएगा दोको 9 बार 9 का दोको 9,6,54 लिख दें और 9,81 और 5,6 है ना 6,86 में 6 लिख दें 12 में से 8 बच जाएगा 12 में से 4 गटाएगा तो हमें हमने बताया कि आपको सेसफल जब जीरू मिल जाए तो आंगे प्रोसेस नहीं करनी है बस एक चरड में ही इसकी प्रक्रिया पूरी हो गई इसको आपको लिख देना है कैसे जोगो इस्टेप बनाना है 38 220 बराबर 195 यहां गुड़ा में लिख देते हैं 195 और प्लस ऑने आपको बताया जो अंतिम भाजाक होगा वही तो HCF होगा तो यहां पर देखी अंतिम भाजाक क्या है यह अंतिम भाजाक 1956 है तो यह आपको 196 है यह ही HCF है HCF तो HCF बराबर आपको लिखना है 196 ये आपका अंसर हो गया एक है एक है इस्टेप में काम खतम जब भी कभी सेस्पल सून होता है वहीं पर आपको फिर इस्टेप आँगे बढ़ाना ही नहीं है क्योंकि काम खतम होता है वहीं से तो अब आते हैं इसका दो को तीसरा पार्ट में रिखाल से हम आपके लिए छोड़ दें क्या कर सकते हो ये तो आप आपके लिए होमबर्क मैंने कहा दिया कर सकते हो अराम से करें यदि किसी प्रकार की कोई समस्या लगे तो मुझे कमेंट जरूर कर ठीक है तो हम अंगलेबाली वीडियो में इसका भी हल कर रहें मतलब ऐसा नहीं है कि आपको अगर नहीं आता है तो हम छोड़ देंगे ओस नहीं अगर आपको नहीं आ रहा है तो comment करके मुझे चरूर不是 ठीक है क्या लिखा है क्यों कोई पूढंक है देखा है दिखाइए दिखाइए या दर्साइए एक अई बात है कि कोई भी धनात्मक विसम पूढंक जो होता है वो विसम पूढंक हमेशा 6Q प्लस बन के रूप का होता है या 6Q प्लस 3 के रूप का होता है या 6Q प्लस 5 के रूप का होत है यह आपको प्रूब करके दिखाना है बिलकुल आसान पर यूप लगो कोकर ओ कि आपको दे और और原 टुसरा यूप लिखाजन प्रमयका का प्रियोग करके हमें ऐसा दिखाना है देखो ध्यान ने, यहां लिख देते हैं, Euclid, Euclid, विभाजन, प्रमेका से, Euclid विभाजन प्रमेका से आप जानते हैं, कि A बराबर होता है, B Q प्लेस R, यही तो Euclid विभाजन प्रमेका है, इसमें आप यह भी जानते हो, कि जो R होता है, वो कहां से कहां तक, 0 is less than, equal to R is less than B यह position होती है R की है ना यही तो है तो अब आपको तो कोई यहाँ पर आपको क्या करना है यहाँ पर B बराबर 6 मान लेते हैं B बराबर 6 रख दें क्या लेख दें B बराबर 6 ठीक अगर B बराबर 6 रख दें तो हमें इस प्रकार से A बराबर मिल जाएगा 6 Q प्लस R बो ठीक है एक बात बताओ भई अगर B की वैलू 6 है तो बताओ R की वैलू कितनी होगी यहाँ से देखिए यहाँ से बताएं आप R की वैलू कितनी होगी R 0 हो सकता है R 1 हो सकता है R 2 हो सकता है R का मन 3 हो सकता है R का मन 4 हो सकता है, R का मन 5 हो सकता है, लेकिन 6 नहीं, 6 से कम होना चाहिए, तो यह क्या लिखा है, B से कम और B बराबर 6, तो 6 से कम कितना होगा, 5 होगा, ठीक, एकदम ठीक है, तो R बराबर आपको लिखना है, 0, 1, 2, 3, 4, या 5, इतना, ठीक है, R का मन हो सकता है, तो यहां पर आ R बरावर 0 रखने पर R बरावर अगर 0 रख दें तो A की बैलू हमें कितनी मिल जाएगी 6Q प्लस R की बैलू 0 मिल जाएगी तो अब आप हमें ये बताओ कि ये संख्या A जो है A बराबर 6Q मिला है तो ये 6Q संख्या sum है या भी sum है तो बिल्कुल निस्चित रूप से आप कह सकते हो भईया ये तो sum है कितनी है sum 2 से डिबाइड हो जाएगी ना 2 से जो डिबाइड होती है वो सभी संख्या sum होती है अगर 6Q संख्या sum है तो 6Q प्लस 1 संख्या कैसी होगी sum में अगर हम एक जोड़ दें बिसम हो जाएगी सीधी सीधी तो इसको हम बिसम लिख सकते हैं क्या लिख सकते हैं बिसम लिख सकते हैं बोलो ये बिसम हो गई या नहीं हो गई बोलो ये बिसम हो गई अब ये बताओ भई आर बराबर हम आर बराबर हम दो रख देते हैं आर बराबर दो रखने पर दो क्या मिलेगा एक ही value हमें मिल जाएगी 6Q plus 2 ठिक अब आप ये दोखो 6Q plus 1 ये वाली संख्या कैसी है विसम है अगर विसम संख्या में एक और जोड़ दिया तो 6Q plus 2 हो गया मतलब ये तो सम हो गया तो यहाँ पर आपको लिखना है सम ये संख्या दोखो 6Q plus 2 संख्या है वो कैसी संख्या हो गई 6Q plus 2 सम संख्या हो गई है ना इसके बाद आँगे और थोड़ा आँगे दोखो अब आपको क्या करना है R बराबर 3 लिखना है यहाँ लिख देते हैं R बराबर 3 रखने पर अब जब R कमान 3 लिखोगे तो एक ही बैलू हमें मिलेगी 6Q plus R कमान 3 लिख दें ठीक है तो अब बताओ 6Q plus 3 संख्या कैसी है भाई या फिर बिसम हो गई यह तो 6Q plus 3 संख्या कैसी हो गई बिसम या ऐसे भी कह सकते हो कि भाई अगर यह संख्या 2 से डिवाइड नहीं होती है तो भी सम है 2 से डिवाइड हो जाए तो सम है तो यहाँ पर 6Q plus 3 संख्या 2 से डिवाइड नहीं होगी इसलिए यह संख्या हम भी सम कहेंगे ठीक है ना दुबारा से फिर से दो को वही काम करना है R बराबर 4 रख दें तो R बराबर 4 अगर रखते हैं तो एक ही बैलू हमें कितनी मिल जाएगी 6Q प्लस R कमान 4 रख दें तो ये हो जाएगा 6Q प्लस 4 अब 6Q प्लस 4 संख्या तो बिलकुल एकदम सीधा सीधा दिख रहीगी के सम है क्योंकि ये 2 से डिवाइड हो जाएगी है ना तो ये फिर सम हो गई अब बताओ भई R बराबर 5 रख दें R बराबर कितना रख दें R बराबर 5 रखने पर तो जब R कमान हम 5 रख दें तो A की वैलू हमें कितनी मिल जाएगी A बराबर हो जाएगा 6Q प्लस R कमान 5 रख दें ठीक है ना R बराबर 5 रख दें तो अब 6Q प्लस 5 कैसी हो गई दोको फिर भी सम हो गई क्योंकि ये 2 से डिवाइड नहीं हो रही तो ये फिर विसम हो गई अब आप ये देखो प्रश्ण में हमसे क्या पूछा गया है कि कोई भी धनात्मक विसम जो पूलांग है वो 6Q प्लस 1 की रूप का हो सकता है देखिए ध्यान दें हमसे प्रश्ण में ये कहा गया है कि कोई भी धनात्मक विसम पूरंग है, दोखो ध्यान दें, विसम पूरंग है कौन कौन से, दोखो एक तो ये विसम हो गया, दोखो विसम हो गया या नहीं हो गया, 6Q प्लस बन ये विसम है या नहीं, है न, ये भी विसम है, दोखो ध्यान दें, फिर इसके बाद में विसम क पुडांग जो होता है, वो किस-किस रूप का हो सकता है, वो आपका हो सकता है, 6Q प्लस बन के रूप का हो सकता है, वो आपका 6Q प्लस तीन के रूप का हो सकता है, या 6Q प्लस तीन के रूप का हो सकता है, या 6Q प्लस तीन के रूप का हो सकता है, या 6Q प्लस तीन के रूप का हो सकता है यही हमसे प्रश्ण में पूछा गया है तो आपको यहां पर answer में क्या लिखना है अता कोई भी धनात्मक विसम पूरंग आपको यहां क्या लिखना है अता हाँ कोई धनात्मक विसम पूरंग धनात्मक 3 या 6Q plus 5 के रूप का हो सकता के रूप में होगा चलिए यहाँ पर इसे नहीं लख देते हैं तो यह आपका कोई भी धनात्मा विसम पूरांक जो होता है 6Q plus 1 के रूप का हो सकता है 6Q plus 3 के रूप का हो सकता है otherwise 6Q plus 5 के रूप का हो सकता है कम्प्लीट हो गया भी है किसी को कोई डाउट अगर डाउट हो यह कमेंट करके जरूर पूचे ठीक है तो अब बलते हैं कुष्या नंबर 3 के उपर आ जाओ देखिए तीसरा प्रश्ण क्या है यह है आपके पास कुष्या नंबर 3 यह ना क्या कहा है प्रश्ण नंबर 3 में बहुत आराम से समझें तीसरे प्रश्ण में आपसे तो कोई अबारत लिखी हुई है यहाँ पर अबारत क्या लिखी है किसी परेड में देखिए ध्यान दें किसी परेड में 616 सदस्यों बाली ए तो इना आरमी की टुकडी को, 32 दरस्यों बाले, 1 आरमी बेंड के पीछे मार्च करना है ,क्या करना है क्या करना है, जो सैने के जमान होते न, उनका मनोबलाने के लिए आंगे बेंड रेहे जाते हूँ, वह 魔िंड बजाती है वो पिछे से मार्च करते हैं जो सेना के जबान होती है तो यहाँ पर क्या होता है जब सेना के जबान मार्च करते हैं तो आपने देखा होगा 26 जनवरी 15 अगस बगएर पर जब मार्च उसमें टीवी में भी देखा होगा तो बिलकुल एकदम इस्तम्म लगा के सीधा सीधा चलते हैं वो लोग है ना इस्तम्म लगा के आगे बेंड वाले होते हैं वो बेंड बजाते जाते हैं और पीछे वाले मार्च करते हैं जो जबान होते हैं उनके पीछे बिलकुल इस्तम्म में जाते हैं कदम ताल मिलाते हुए यही तो होता है देखिए तो उसमें जो जबान है वो तो है आपके कितने है छेसो सूला जो जबान है वो कितने है छेसो सूला और उसमें जो बैंड वाले हैं वो भी जबान ही होते हैं वो बैंड वाले हैं वो आपके 32 हैं कितने हैं 32 है ना सवाल में पूछा गया है दोनों समुहों को समान सं संख्या वाले संख्या वाले संख्या में मार्च करना है ऐसा नहीं है कि एक संख्या में जादा बेंड वाले हो जाएं दूसरे में कम ऐसा नहीं करना है जितने संख्या हैं उसमें अगर हर संख्या में बेंड वाले तीन तीन हैं तो दूसरे में भी तीन होंगे तीसरे में भी तीन होंगे, चौथे में भी तीन होंगे, जितने संभ में बने हैं, उसमें बेंड वालों की संख्या हर एक में बरावर, समान संख्या में है न, ये कहा गया प्रश्ण में, ठीक है, और आप से पूचा गया है, संभों की अधिक्तम संख्या क्या होगी, क्या कहा गया, इस्तम्भों की अधिक्तम संख्या क्या होगी, जिसमें वे मार्च कर सकते हैं, जो मार्च कर रहे हैं, जवान, वो उसमें अधिक्तम इस्तम्भों की संख्या कितनी होगी, ये आप से पूछा गया है, बिल्कुल एकदम आसान प्रश्ण है, दोखो ध्यान दें क्या कहा गया है यह तो इस तरीके से हम तो यहां पर थोड़ा से डाइगरम बना के बताएं आपको यहां पर है क्या बास्तम में जैसे हम यह मान लेते हैं कि यह आपका एक इस्तम है एक इस्तम आपका यह है एक इस्तम आपका यह है कोई बार नहीं, इसी के बाद बिलकुल एकदम सीध में, यह वाला, यह एक जवान यहां पर होगा, फिर यह यहां पर होगा, दूसरे इस्तम्मे में भी इसी परकार से होंगे, तीसरे इस्तम्मे में भी इसी परकार से यह जवान होंगे, इस तरीके दे, चौते इस्तम्मे मे में ऐसा नहीं है कि यहां पर इसमें तीन हो जाएं यहां पर दो हो जाएं नहीं अगर दो यहां हैं तो दो इस इस इस्तंबे में भी होंगे यह जबान बेंड वाले उतने ही बेंड वाले इस इस्तंबे में होंगे समान संख्या में यह मार्च करते हैं ऐसा प्रश्ण में कहा गया है कि अगर 616 जबान हों तो 32 अर्मी बेंड के आंगे जो लोग जा रहे हैं बेंड बजाते हुए उनको भी उसी में मार्च करना है तो अधिक्तम इस्तंभों की संख्या कितनी होगी तो इसका सीधा सीधा आर्थ है कि आपको 216 और 32 का SCF लिखाना है बहुर कुछ नहीं तो बस इतना आसान सा काम आपको करना है कि 32 और ये आपका कितना है ये देखिए 616 और 32 है न 616 ये वाला 616 लिखा है और ये लिखा हुए 32 इसका हमें SCF ज्याद करना है तो अधिक्तम इस्तंभों की संख्या ज्याद हो जाएगी ठीक है तो यहाँ पर देखिए आधिक्तम स्तंबहों की संख्या गयाद करने के लिए क्या करना है 611 हाँमें 611 ये है 611 और ये आपका 32 इसका से अब गयाद करना है इसमें आपको सीधा दिख रहा है 611 ये बड़ी संख्या है 600系 15 बड़ी संख्या है तो ये आपका भाजक हो जाएगी और ये 32 जो है न वो भाज हो जाएगा तो सीधा सीधा आपको 616 616 में भाग कर देना है कितने से 32 से आपको भाग करना है ठीक है ना ये आपका कौन सा कुछ यह ने भई यह तीसरा है ना तीसरा कुछ यह ने तो यहाँ पर आप क्या करेंगे दोगो ध्यान देन यहाँ पर हमें पहले 32 का 32 दूना 64 होता ना तो एक अई बार तो जाएगा एक यहाँ लिख लेते है और 32 यहाँ लिख लेते है 32 ठीक है अब यहाँ घटा देते है दोगो 11 में से यह 9 बचेगा यह पांच मैंसे यह दो बचेगा अब यहाँ पर दोखो 6 लिख देते और 9 बार चला जाएगा 9 बार यहाँ पर दोखो लिख देते 9 तो 9 दूनी 18 हांसिल 1 और 9 तियस 27 और 28 ठीक है घाटा दो भई घाटा होगे तो किसना बचाएगा 16 मैंसे 8 बचाएगा और यहाँ पर किसना हो जाएगा यह भी आपका कुछ नहीं 0 हो जाएगा ठीक है 8 सेसफल बचा अब दोखो क्या करना है आपको हमने बताया ऐसी अब गयाद करने के लिए तब तक यह क्रिया हम बढ़ाते हैं यह प्रोसेस तब तक आँगे दोर आते हैं जब तक सेसफल सून ना हो जाएगा यही तो काम करते हैं चलिए तो सबसे पहले अब इसका हम पहला इस्टेप लिख देते हैं पहला इस्टेप कुछ इस प्रकार आप लिख सकते हो दोखो चैसो सूलहा बराबर में लिख दें 32 गोडामा लिख दें 19 प्लस सेसफल आपका 8 इतना के लिए अब आपको क्या करना है दोखो यह जो आपका 32 है यह आपका हो जाएगा भाज और यह 8 है वो आपका बन जाएगा भाजाग तो आपको क्या करना है 32 वा 8 पर फिर से यूकलेड विभाजन प्रमेका लगाने क्या करना है यूकलेड विभाजन प्रमेका दुबारा से फिर लगाने खीक है चलिए लगा के दिखा देते हैं दोखो दुबारा से वही काम है यह आपका हो जाएगा 32 वो है भाज और 8 आपको भाजक बना देना है इस तरीके से दोखो 32 में भाग देना है 8 का 8 चोको 32 चार बार सीधा सीधा जाएगा तो यहाँ पर सेसफल कितना हो जाएगा 0 एकदम एकदम आसान काम है दोखो इसका स्टैप इस प्रकार लिख सकते हो 32 बराबर 8 गोडें 4 और प्लस सेसफल में क्या है 0 बस जैसे 0 होता है हम नहीं का आपकी प्रोसेस आंगे की खतम जो अंतिम बाजक है वही सेफ हो जाएगा तो यहाँ पर अंतिम बाजक कितना है दोखो यह 8 है ना तो यहाँ पर आपको लिखना है अंतिम बाजक अगर 8 मिल गया तो इसका मतलब अधिक्तम इस्तंभों की संख्या आपको 8 मिल गई यह आपकी दोखो अधिक्तम इस्तंभों की संख्या है ना अधिक्तम इस्तंभों की संख्या बराबर आपको क्या लिखना है 8 क्योंकि इसका जो है SCF हमने कितना निकाला 8 और जो SCF होगा वही अधिक्तम संभों की संख्या हो जाए ठीक है ये हो गया आपका आपका कितना किलियर हो गया कोई डाउट नहीं इसके और आगे अब हम बढ़ते हैं question number question number पहुँचें बही कहाँ पर ये है आपका question number चौथा है न तो आप देखते है question number 4 दोखो ये आपके पास है question number 4 इसमें आप से दोखो क्या पूछा गया है लिखा है Euclid विभाजन प्रिमेका का प्रियूब करना है आपको और इसके द्वारा हमें क्या दिखाना है आगे लिखा है किसी धनात्मक पूरांग का जो बर्ग होता है वो किसी पूरांग M के लिए 3 M के रूप का होता है otherwise 3 M प्लस बन के रूप का होता है ऐसा हमें सिद्ध करना है Euclid विभाजन प्रिमेका से हमें ये सिद्ध करके दिखाना है कि किसी भी धनात्मक पूरांग का जो बर्ग होता है किसी भी धनात्मक पूरांग का जो बर्ग होता है वो किस रूप में होता है या तो 3 M के रूप में होता है या 3 M प्लस बन के रूप का होता है ऐसा हमें प्रूब करना है चलिए एकदम आसान बात है एकदम आसान दो को कैसे करना है आपको यह है question number 4 यहाँ पर question number 4 आपको करना है और Euclid विभाजन प्रमेका का प्रियोग करना है तो यहाँ लिख देते हैं Euclid Euclid विभाजन प्रमेका से Euclid विभाजन प्रमेका से आपको दोखो क्या करना है आपको पता है Euclid विभाजन प्रमेका होता है A बराबर B Q प्लस R मतलब भाज बराबर भाजा को गुड़ें भागफल फ्लस सेसफल इतना ही तो है यहाँ पर दोखो जिए सेसफल R है उसकी वैलू आपको पता है कहां से कहां तक होती है 0 is less than equal to R is less than B 0 से लेकर के B जो पूडांग है उससे 1 कम ना तो अगर B का मान 4 है तो आपको आपको R का मान कहां तक लेना है 3 तक लेना है और अगर B की बैलू 3 है तो आपको R का मान 0 रखना है एक लिखना है दो लिखना मतलब तीन से कम लिखना है ठीक है तो इस प्रकार से यहां पर अगर हम यह मान लें दोखो ध्यान दें यहां पर हम मान लेते हैं बी बराबर माना यह बी बराबर अगर हम तीन रख दें तो यहां पर अगर हम बी बराबर तीन रख देंगे तो हमें बताया R की value कितनी होगी, 0 से आंगे लेकर के आपको चलना है, मतलब 0 होगा 1 हो सकता है, 2 हो सकता है 3 नहीं, R का मान 3 नहीं हो सकता है क्योंकि हमने बताया, कि R का मान कितना होगा B से 1 पुरंग कम, ठीक है तो B बराबर 3 है, 1 पुरंग कम करोगे तो 2 तक रहेगा आपका, ये R का मान दाएगा, ठीक है, अब आते हैं दोखो, A बराबर कितना हो जाएगा यहां लिख दें R बराबर 0 रखने पर, अगर हम R का मान 0 रख दें, तो हमें दोखो A का मान कितना मिलेगा, A बराबर हो जाएगा 3 Q प्लाइस R का मान कितना लिख देंगे, 0, ठीक है अब R का मान 0 लिख दिया तो हमें A की वैलू, अब कितनी मिल गई 3 Q मिल गई, भई, मिल गई ना, अब जो A मिला उसका हम बर्ग करेंगे, किसी भी धनात्म पुरांग का बर्ग हमें करना है बर्ग करके ये देखना है कि उसका मान 3 M के रूप का होता है जहां M को इपूरांग यही तो बाद सवाल में पूछी गई है तो चलिए यहां पर बर्ग कर देते हैं यहां लिख दें बर्ग करने पर लिख देते हैं बर्ग करने पर चलो बर करो A square हो जाएगा इधर बर करोगे तो 3Q का square हो जाएगा 3Q का होलाप square लिख दे और जब square इसका दोखो तोड़ो गए तो आपको निस्थ रूप से 9Q का square मिलेगा और 9Q square को हम लिख सकते हैं कितना ये लिख सकते हैं 3 into में 3Q का square और 3Q square बराबर अगर हम M लिख दें तो 3M हो जाएगा ये जहां पर दोखो M कितना हमने लिखा है M बराबर जो लिखा है वो आपका है कितना 3Q का square ये M की बेल है ना M बराबर 3Q square तो ये देखिए हमने जो आपको अभी बताया किसी भी धनात्मा कूरांग का जो बर्ग होता है वो कितना होता है देखो ये होता है 3M के रूप का कितना होता है किसी भी धनात्मा कूरांग का बर्ग देखो ये है A बर्ग मतलब धनात्मा कूरांग का जो बर्ग है वो 3M के रूप का होता है confirm बात हो गई भी चलिए दोको और इसके आंगे थोड़ा और बढ़ेंगे जब r बराबर हम एक लें तो यहां पर अब देखो क्या करना है आपको आपको यहां पर आजाओ अब यहां लिख देते हैं दुबारा दूसरे बार में लिख दे आ, r बराबर कितना लिख दे आ, r बराबर एक रखने पर तो चलो r का मान एक रख देते हैं तो r का मान जब 1 रखेंगे तो a की value हमें कितनी मिल जाएगी 3Q plus R का मान 1 लिख दे 3Q plus 1 मिल जाए तो जब A का मान 3Q plus 1 मिल गया अब हमें क्या करना है अब इसका भी हमें बर्ग करना है क्योंकि किसी भी धनात्मा कूलांग का बर्ग हमें देखना है 3M की रूप का अथवा 3M plus 1 की रूप का होता है चलो यहां पर बर्ग कर देते हैं यहां लिख दें बर्ग करने पर तो अगर हम बर्ग करेंगे तो यह तो A square हो जाएगा बराबर इदर 3Q plus 1 का हम square कर देते हैं चलिए कोई बार ने whole square इसका तोड़ोगे A plus B का whole square बराबर क्या होता A square plus B square plus 2A b तो उसी फर्म से आपको 3 q का पहले esqr करना है यहाँ पर लिखना है 9 q наши प्लैस आब एक का esqr तो एक एक ही मिलेगा प्लैस यहाँ पर 3 q और एक दोनों का जब गुणा करोगे उर्स का दोना करोगे तो आपको कितना मिलेगा च्छे q कितना मिल जायगा च्छे q ठीक है? अब आपको दोखो 9 Q स्क्वाइर में से और ये आपका 6 Q इन दोनों पदों से आपको 3 common ले लेना है 3 common लेंगे तो 3 तरका 9 ये आपका 3 Q स्क्वाइर हो जायागा और प्लस का निसान लगाओ 3 दूनी 2 Q हो जायागा ये दोखो और प्लस बन आपका दोखो जिसमें से हमने एक मैसे कुछ common नहीं लिया तो आपको एक ये जियूखतियों लिख देना है अब बराबर में दोखो इसको ऐसे लिख सकते हो 3 और इस पूरी संख्या को हम M मान लेते हैं प्लस बन आपका ये जियूखतियों M हमने किसको मान लिया है ये दोखो पूरी संख्या है इसको हमने M लिख दिया ये पूरी संख्या इसको हमने क्या लिख दिया M लिख दिया ठीक है इसको हम M के रूप में हमने लिख दिया है यहाँ पर लिख दें कूडांग का जब बर करते हैं तो किस रूप में होता है ये देखिए तीन Q प्लस बनके रूप का होता है किस रूप में होता है तीन Q प्लस बनके रूप का होता है ठीक है ना चलिए इसके बाद देखो और एक बात है यहां पर अब आपको क्या करना है यहां पर देखिए आं अगर हम r का मान 2 लिख दें तो देखो हमें a की value किती मिल जाएगी a बराबर हो जाएगा 3q प्लस r का मान 2 लिख दें ठीक है न अब बर्ग कर दें तो यहां पर देखो बर्ग करने पर कितना मिलेगा बर्ग करने पर तो अगर हम बर्ग करेंगे तो a का square तो a square हो जाएगा बर में, ऐधर 3Q पلस 2 का हम बर्ग कर दें तो होल बर्ग इस पा लगा दो, ठीक है ना अब इसके बार देखो क्या करना है आप पो आप इसके बार आपको यहां पर इसका स्क्वाइर फिर तोर देना है दोगो, स्क्वाइर कैसे टोडोगी 3Q प्लस 2 का whole square बराबर करना है 3Q का square तो आपको 9Q square लिखना है प्लस यहाँ पर देखो 2 का square कितना लिखना है 2 का square आपको 4 लिखना है प्लस यहाँ पर 2 तिया 6 और 6 दूनी 12 लिखना है 12Q लिखना है चलिए और आंगे यहाँ पर एक step थोड़ा सा हम अपने आप से बढ़ा के लिखना है कैसे? यह 3 9Q square लिखा है इसको तो आप जैसे 9Q square फिर इसके बाद में 12Q लिखा है इसको भी आप जियों काते हूं लिखना है इसके बाद जो 4 लिखा है इस 4 को हम इस परकार लिख सकते हैं 3 plus 1 4 को हम लिख सकते हैं 3 plus 1 की रूप में 3 plus 1 बराबर 4 होता है तो अब यहां पर देखिए इन 3 पदों से आप ध्यान से देखेंगे तो आपको देख रहा है 3 common एकदम बढ़ी ऐसा देख रहा है 3 यहां से आप common लिख सकते हो 3 तरका 9 मतलब 3 Q square लिख दें और plus में 3 चौकों मतलब 4 Q लिख दें और plus में 3 एक हम 3 लिखेंगे और plus 1 आपका यह जियों का 3 रहेगा ठीक है अब देखिए आप इसको यहां पर इस प्रकार लिख सकते हो 3 और यह पूरा हम M मान लेते हैं plus 1 आपका ठीक है M बराबर हमने कितना लिखा है देखिए M बराबर यह लिखा हुआ यह पूरी संख्या यह इतनी किया है यह आपका M हो गए ठीक है नँ यह M हमने मान लिया अब देखिए यहां पर हम लिखे दें जहां पर M बराबर कितना हमने माना है यहां लेखे दें, M बराबर हमने मान रखा है 3Q का स्वायर, प्लस में 4Q और प्लस में 1 लेखे दें, खीक है ना, अब निश्चित रूप से हमारे पास बिल्कुल जो बात हम सिद्ध करना चाह रहे थे, वो बात मिल गई, क्या सिद्ध करना चाह रहे थे, कि किसी भी धनात्म कूरां का जो बर्ग होता है, वो या तो आपका 3M के रूप का होता है, या 3M प्लस बन के रूप का होता है, यह देखिए अगर हमने पहले की बात करें, इससे दो को पहले बाले में हमने क्या बताया, यह देखिए, यहां पर देखिए, यह किसी भी धनात्म कूरां का या देखिए और थोड़ा पीशे और लोटके जाओ जो हमने पहले वाले यहां पर क्या किया है यहां पर भी देखिए आपको यह मिला है यह देखिए किसी भी धनात्मा कूलांग का बर किस रूप में होता है 3M के रूप के होता है यह हम यह कह सकते हैं कि यह आपका 3M प्लस बनके रूप का हो सकता है खीक है तो इसका मतलब निश्चित हो गया कि आताहा यहां लिख देते हैं बिल्कुल एकदम सुद्ध हिंदी भासा में लिख दें कि आताहा किसी धनात्मक पूरांग का बर्ग पूरांग का बर्ग 3M या 3M प्लस बन के रूप का होता है बोलो भाई इसमें तो मेरी खाल से अब कताही समस्या कोई नहीं रही होगी है ना किलियर हो गया एकदम और अगर आप थोड़ा सा ध्यान दें तो बिल्कुल और बिल्कुल एकदम यही प्रशन आपका कुस्ष्य नंबर 5 पे लिखा हुआ है थोड़ आसान तरह दोगों क्या लिखा है यूकलेट बिवाजन प्रमे का का प्रियोग करके दर्शाओ ये कि चलिए बिल्कुल एकदम आसान काम है अब आपका ये प्रशन जो आगे वाला है बिल्कुल एकदम आखरी प्रिश्ण है चलिए यहां पर लेख लेते हैं Question number 5 दो काम वही करना है Euclid विभाजन प्रिमेका का प्रियोग करना है यहां लेख दें Euclid Euclid विभाजन Euclid विभाजन प्रिमेका से Euclid विभाजन प्रिमेका से Euclid विभाजन प्रिमेका से क्या लेख सकते हो आप लेख सकते हो A बराबर BQ प्लस R A बराबर BQ प्लस R जहां R बराबर कितना होता है R की वैलू जो होती है R की वैलू होती है 0 is less than equal to R is less than B ठीक है न चलिए यहां पर अगर हम B बराबर B बराबर हम 3 रखने कितना लिखने B बराबर 3 रखने पर आपको क्या मिल जाएगा यह A की वैलू हमें मिल जाएगी दोखो 3 Q प्लस R अब R बराबर बताओ कितना होगा यहां पर R की वैलू हमें मिल जाएगी कितनी 0 हो सकता है 1 हो सकता है या 2 होता है, 0, 1, 2, ठीक है न, 3 नहीं होगा, ठीक है, अब क्या करना है तो को A बराबर, ये R बराबर आपको 0 रखना है, R बराबर 0 रखने पर, जब R की वैलू हम 0 लिखेंगे, तो A बराबर हमें कितना मिल जाएगा, 3Q प्लस R का 1, 0 लिखेंगे, तो हमें ये 3Q मिल इतना काम हमने उसमें भी किया था, इसमें भी आपना वही काम किया, लेकिन उसमें आप से पूंचा गया, घीकिए, और ये देखिए, नो-इंप क्या लिखा इसमें किस रूप में होने चाहिए, 9 M या 9 M प्लस 1 अथवा 9 M प्लस 8 की रूप का होने चाहिए यही तो है तो चलो एकदम आसान काम है यहां भी आपको क्या करना है अब गहन कर देTM बराभर कर निशान लग ओ 3 Q और इस पर Q लेख दे ठीक है अब यहां पर देखिए 3 का cube करोगे तो 27 में लेगा cube का cube करोगे cube हो जाए ठीक है अब इसको इस प्रकार भी दोको लिखा जा सकता है किस प्रकार दोको बहुत ध्यान से समझे 27 को हम लिख सकते है 9 तिया 27 मतलब 9 गोड़े 3 cube का cube ये इस तरी ठीक है और यदि हम 3 cube के cube को m बराबर हमने माना है 3 cube का cube तो अब देखिए किसी भी धनात्मक पूरांग का जो हमने किसी भी धनात्मक पूरांग का जो घं किया है वो किस रूप में मिल गया देखो एका cube किस रूप में मिला है 9 m की रूप में देखो मिल गया यही तो हमसे पुछा गया है कि किसी भी धनात्मा कूरांक का जब घन करते हैं तो वो 9M के रूप का होता है ठीक है ना चलिए इसके बाद अब आपको क्या करना है R की वैलू बदल के हम 1 रख देते हैं क्या रखेंगे दोखो R की वैलू हम बदल के 1 लिख देते हैं दोखो R बराबर क्या लिख दें यहां पर दूसरे स्टेप में आपको करना है R बराबर यह देखिए R बराबर 1 रखने पर R बराबर 1 रखने पर अब R कमन जब 1 लिख देंगे तो A की वैलू हमें मिल जाएगी 3Q plus R कमान एक लिख दे, आप घं कर दे खीक है न, सीधा-सीधा काम वहाँ हम बर्ग करते थे, और इस प्रिष्ण में आपको क्या करना है, घं करना है न तो घं कर देते हैं, चलो कोई बात नहीं हमने ये बर्ग लिख दिया, इसको हम यहाँ पर रफ कर लेते हैं चलिए दोगों, हमें क्या करना है, बर्ग करना है, यहाँ लिख देते हैं बर्ग करने, स्वरी, घं करने पर घं करने पर चलो, घं कर देते हैं दोगों, एक का क्यूब हो जाएगा इधर, इधर 3Q Q प्लस बन का हमें यहां Q हो जाएगा है ना यह Q कर देते हैं इसका whole Q कैसे तोड़ोंगे यहां पर लिखना है दोगो तीन Q लिखा है तो तीन Q का आपको Q लिखना है प्लस एक का Q एक ही होता है प्लस यहां होता है तीन इंटू तीन Q इंटू एक इंटू ब्रैकिट में लिखना है तीन Q प्लस एक यही तो फर्मूला होता है AQ plus BQ plus 3AB bracket में A plus B तो हमने वही काम किया है दोखो ये हो गया AQ plus ये हो गया BQ plus 3AB और ये A plus B क्लिए? चलिए यहाँ पर एक step और आँगे बढ़ाओगे तो इस परकार मिल जाएगा 3, 3, 9, 3, 27 यहाँ लेख दें Q का Q लेख दें plus यहाँ एक का Q आप एक लिख देंगे plus का निसान और आँगे तो को 3 तरगा 9 Q ये हो गया कितना हो गया ये पूरा 9 Q 9 Q का पहले 3 में गुड़ाँ करो तो 9 यह 27 लिख दें 27 Q का Q में गुड़ाँ Q स्कायर हो जाएगा अब 3 तरगा 9 Q का हम एक में गुड़ाँ करेंगे तो यह हमें plus का 9 Q ही मिल जाएगा ठीक, clear चलिए बहुत अच्छी बात है इसके बाद देखिए और थोड़ा आँगे अब आपको क्या करना है अब आपको और थोड़ा आँगे बढ़ाँ तो इस प्रकार देखो इसको हम बना सकते है बराबर का निसान लगाओ और एक पद ये है, एक पद ये है और एक पद ये है तीनों पदों से आपको 9 common लेना है कितना? 9 और 9 common लेने के बाद हमें 9 तियस 27 मतलब 3 Q का Q बच रहेगा यहाँ पर प्लस यहाँ पर देखिए यहाँ भी आपको 9 तियस 27 मतलब 3 Q का स्कॉाइर बच बच रहेगा प्लस यहाँ पर 9 से 9 पूरा कैंसल हो जाएगा तो Q बच रहेगा और bracket बंद कर देए प्लस एक आपका ये दो को जिसमें से हमने common नहीं लिया है उस पद को जियों कातियों प्लस एक बाद में लिख दिया हमने अब देखिए आप बहुत ध्यान से बराबर का निसान लगाते है 9 आपको जियों कातियों लिखना है और ये पूरा जो हमने बताया ये बाद इसको हम क्या मान लेते हैं इसी को हम M मान लें और प्लस बन आपका ये जियों कातियों तो आप देखो किसी भी धनात्मक पूरांक का जब हमने घन किया तो किस रूप में मिल गया 9 M प्लस बन के रूप का देखो ये मिल गया किसी भी धनात्मक पूरांक का जब हमने घन किया है तो हमें किस रूप में मिलता है 9m प्लस बनके रूप में मिलता ये देखे धनात्मक पूरांग का गहन किस रूप में मिलता है 9m प्लस बनके रूप में मिलता है आपको लिखना है m बराबर दोखो हमने कितना माना है यहां लिख देते हैं m बराबर m बरावर कितना 3 q का cube लिखोगे plus 3 q square लिखना है plus q लिखना है ठीक इतना किलिए हो ठीक है किसी को कोई doubt एकदम किलिए रो रहा होगा अब इसके बाद में आपको क्या करना है जोखो r बरावर दुबारा से फिरे आपको अब r की value 2 लिख देनी है r बरावर यहां लिख देते है r बरावर 2 रखने पर r बरावर 2 रखने पर चलिए r का जब मान 2 लिख देंगे तो हमें a की value कितनी मिल जाएगी हमें 3 q प्लस r था ना तो r को हम 2 लिख देते है a बरावर 3 q प्लस 2 हो जाएगा अब क्या कर दें तो फिर वही काम करना है घन करने पर यहां लिख दें घन करने पर तो चलो घन कर देते हैं घर करने पर हमें a का घन तो a घन मिल जाएगा मतलब a q मिल जाएगा इधर 3 q प्लस 2 का हम घन कर दें मतलब q लगा दें ठीक है? कितना ठीक है? यह यह 2 का cube करना है, तो आपको क्या लिखना है, 8 लिखना है, फिर plus का निसान लगाएं, फिर 3 लिखना है, into में 3 Q लिखना है, into में 2 लिखना है, फिर bracket में 3 Q प्लस 2 लिखना है, यही तो करते हैं, A का Q प्लस B का Q प्लस 3 A B, A प्लस B, ठिक, चलिए बहुत अच्छी बात है, और थोड़ा आंगे बढ़ जाओ भई, ये आपके पास लिखा है 27 इंटू Q का Q, फिर प्लस का निसान लगाएं, चलिए आठ बाद में लिखते हैं, यहां पर देखिए, तीन और तीन का मल्टी पिल तीन तरका 9, 9 दूनी 18 Q हो गया, ये टोटल कितना हो गया, 18 Q, और 18 Q का दूनी 18 Q है ना, ये पूरा कितना है 18 Q, तो इस 18 Q का गुड़ा आप दो में करना है, तो 18 दूनी 36 और Q, 36 Q हो जाए, ठीक, और ये प्लस 8 का, ये जो प्लस 8 बीच में लिखा है ना, वो आपको यहां पर लिख देखिए ना, यूँ का थे, अब आप बहुत ध्यान से देखे तो इन दोनों तीनों पदों से, पहले तीनों पदों से आपको दिहान से देखना है, तो आपको ये देख रहा है, कि यहां से आपको common मिल दा है, कितना, आपको no common मिल दा है, चलिए, कोई बार नहीं, नो को 9, 37, 3 Q का क्यूब लिख दें, फिर प्लस का निसान, और 9, 34, 36 हो अब जो आपने ब्रैकेट में लिखा हुआ है इस पूरे ब्रैकेट वाली इस पूरी राज को हम M मान लेते हैं तो यह हो जाएगा 9 M प्लस 8 ठीक है यह देखिए जो हमने आपको यह ब्रैकेट में लिखा हुआ ना यह पूरा यह इतना तो इस पूरी संख्या को हमने क्या लिख दिया M किस पूरी संख्या को क्या लिख दिया हमने M लिख दिया ना यह पूरा M हो गया तो अगर यह पूरा M हो गया तो इसका मतलब यह आपका कौन सा रूप हो गया यह आपका रूप हो गया 9m प्लस 8 के रूप का होता है यही तो हमें सिद्ध करना था तो यहाँ पर दोखो m बरावर कितना है यहाँ लिख दें m बरावर आपको लिखना है 3q का क्यूब प्लस में लिख दें 4q स्क्वाइर प्लस में लिखेंगे 4q यह है m की value तो हमने सिद्ध करके यह देखा कि किसी भी धनात्मक पूलांग का जो गहन होता है वो किन किन रूपों में होता है देखी सबसे पहले हमने क्या किया है यहाँ पर आप देखें ध्यान से यहाँ पर हमने सबसे पहले यह आपको जब r बरावर हमने 0 बनाई थी क्या बनाया था r बरावर यह दोखो 0 लिखा था तो किसी भी धनात्मक पूलांग का घन हमें दोखो किस रूप में मिला था यह 9m की रूप में मिल गया था फिर हमने दोखो क्या किया यहाँ पर किसी भी धनात्मा कूडांग का जब हमने घन किया तो हमें दोखो यहाँ पर 9 M प्लस बन के रूप का यह मिल गया फिर हमने दोखो यहाँ पर क्या किया यहाँ पर जब R बरावर हमने 2 रख दिया तो हमें किसी भी धनात्मा कूडांग का घन करने पर दोखो किस रूप में मिलता है ये आपका दोखो मिल गया कितना भई कितना भई दोखो आजओ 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 ये दोखो किसी भी धनात्मा कूडांग का जब हमने घन किया है तो ये हमें 9m प्लस 8 के रूप में मिलता है तो इसका मतलब निश्चित रूप से ये सिद्ध होता है कि किसी भी धनात्मक पूरंग का जब हम घन करते हैं तो वो घन किस रूप में मिलता है यहां लिख दें आता हाँ किसी किसी धनात्मक किसी भी धनात्मक पूलंग का बर्ग 9m या 9m प्लस 1 अथवा 9m प्लस 1 अथवा 9m प्लस 8 के रूप का होता है के रूप का होता है ये बर्ग लिख दिया ये तो हमने गलत लिख दिया घन है ना ये घन है वह ना किसी भी धनात्मक पूलंग का जो घन होता है वो यहाँ पर घन लिखना है घन किस रूप में मिलता है 9m या 9m प्लस 1 अथवा 9m प्लस 8 के रूप का होता है यही हमें सिद्ध करना है बोलो भई किसी को कोई डाउट हो गया ना कि लिख काम तो इस तरीके से भाईया exercise पूरी एकदम आपकी finish होती है अगर किसी प्रकार की कोई आपको समझ्या लगे तो मुझे comment करके जरूर बगए यहाँ नया setup है अगर किसी प्रकार की setup में कोई समझ्या लगे तो वो भी हमें बता सकते हो और किसी प्रकार की हमने जो आपको question करव हैं उनको समझदारी में अगर आपके समझने में कोई समस्या लगी है तो हमें comment करके जरूर बगए तो फिलाल आज का वीडियो यहीं समाब्त करेंगे अंगले वाली वीडियो में हम आपको अंगली वाली exercise जो 1.2 है उसको भी आपको एक-एक करके सारे question को complete करेंगे और वह अच्छे से पढ़िए मन लगाके पढ़िए ठीक है और चैनल को अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो भईया सब्सक्राइब कर लिए वीडियो को लाइक कर दीजिए ठीक है इसको अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए